नमस्कार स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पुजारी जी में यहां हम आपको अवगत कराते हैं हर नई जोतिशकत विदियों के बारे में एवं पूजा पाट से सम्मंदित सभी जानकारियों से सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को ताकि हमसे पहुँचने वाली हर जानकारी आप तक तुरंत पहुँचने नमस्कार मित्रों अब हम आपको बताएंगे कि व्रशव राश के अनुसार ऐसा होगा आपका सभाव इस राशी का चिन बैल है बैल सभाव से ही अधिक परिश्वी और बहुत अधिक वीर्यवान होता है साधारणते वह शांत रहता है किन्तु क्रोधाने पर वह उग्रूरूप धारण कर लेता है बैल के समान सभाव व्रश राशी के जातक में भी पाया जाता है बिर्श राशी का स्वामी सुक्रग्रह होता है इसके अंतरगत कृतिका नचत्र के तीन चरंण, रोहणी के चारो चरंण और म्रग शिरा के प्रथम दो चरंण आते हैं इनके जीवन में पिता पुत्र का कलेह रहता है जातक कामन सरकारी कारियों की ओर रहता है सरकारी ठेकेदारी का कारे करवाने के योगिता रहती है पिता के पास जमीनी काम या जमीन के द्वारा जीवी को पारजन का साधन होता है जातक अधिकतर तामसी भूजन में अपनी रुच दिखाता है गुरु का प्रभाव जातक में ग्यान के प्रती अहम भाव को पैदा करने वाला होता है वह जब भी कोई बात करता है तो स्वाभिमान की बात करता है सरकारी शेत्रों की शिक्षा एवं उनके काम जातक को अपनी ओरा करशित करते हैं किसी प्रकार से केतु का बल मिल जाता है तो जातक सरकार या मुख्य सचेतक बनने की योगिता रखता है मंगल के प्रभाव से जातक के अंदर मांसिक गर्मी प्रदान करता है कलकार खानों, स्वास्थिकारियों और जन्ता के जगड़े सुलजाने का कारे जातक कर सकता है जातक की माता के जीवन में परेशानी ज्यादा होती है ये अत्यधिक सौंदरे प्रेमी और कलाप्रिय होते हैं जातक कला के शित्र में नाम करता है माता और पितपती का साथ या माता और पत्नी का साथ घरेलू वातावरण में सामन जस्ता लाता है जातक अपने जीवन साथी के अधीन रहना पसंद करता है चंद्र, बुद्ध, जातक को कन्या संतान अधिक देता है और माता के साथ वैचारिक मतपहिद का करण बनता है आपके जीवन में व्यापारी के आत्राएं काफी होती है अपने ही बनाये हुए उसूलों पर जीवन चलाता है हमेशा दिमाग में कोई योजना बनती रहती है कई बार अपने किये गए शणयंत्रों में खुद भी फस जाते है रोहनी के चोथे चरण के मालिक चंद्रमा है जातक के अंदर हमेशा उतार चड़ाओ की स्थिती बनी रहती है तदा वै अपने ही मन का राजा होता है अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगे तो बेल आइकोन पर जाकर क्लिक करें और सब्सक्राइब करें हमारा चैनल पुजारी जी